Hi guys, welcome back in Getfastcook. Guys, क्या भिंडी आपकी फेवरेट है? अगर फेवरेट है तो इसको डिफरेंट तरीके से बना के खाएंगे तो और ज़्यादा फेवरेट हो जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले भिंडी को अच्छे से वॉश कर लिया था नाइट में मैंने और उसके बाद सुखा दिया था और सुबह उसको अच्छे से पोंछ के हमने दोनों तरफ से इसके कॉर्नर कट करके बीच में स्लिट कर दिया था। और गाइस, अगर आप इस चैनल पे नए हो, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि हम यहाँ पे लाते हैं रेगुलर खाना डिफरेंट तरीके से बनाना, जो कि बहुत यूनिक चीज़ है। आपको कुछ भी नहीं सोचना पड़ता। जो रेगुलर आप खाना बना रहे हो उसको आप डिफरेंट तरीके से बनाएंगे तो आपका टेस्ट भी डिफरेंट होगा और आपको खाने में मज़ा आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने इसके ऊपर डाल लिया है हल्दी, मिर्च, नमक अभी हम नहीं डालेंगे क्योंकि अगर अभी इस स्टेज पे हमने नमक डाला तो हमारी भिंडी में पानी छूट जाएगा। तो हमने सिर्फ मिर्च और हल्दी डाली है और इसको हमने किया है थोड़े से तेल में फ्राई। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैंने इतने ही तेल में फ्राई किया है और इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे। इसको पकने में फाइव मिनट लगेंगे क्योंकि हमारी भिंडी फ्रेश है। अगर भिंडी थोड़ी पुरानी है तो हो सकता है ज़्यादा टाइम लगे। इट डिपेंड्स ऑन भिंडी कि आपकी भिंडी कितने टाइम पुरानी है। फाइव मिनट में हमारी bhindi fry हो गई। उसके बाद हमने इस भिंडी को अलग से निकाल लिया था और थोड़ा सा तेल और डाला। उसमें हमने एक मसाला बनाया। उस मसाले के लिए मुझे यहाँ पे चाहिए था प्याज, मिर्ची, टमाटर और लहसुन, और ये सब मैंने चॉप कर लिए थे मोटे मोटे रफली, सो that कि मैं इनका प्योरे बना सकूं। तो मैंने क्या किया, मिक्सी जार लिया छोटा वाला और उसमें हमने दो प्याज मीडियम साइज़ के, दो टमाटर, दो हरी मिर्ची और दो गांठ लहसुन के हमने डाल दिया है और इसको हम अच्छे से प्योरी बना लेते हैं। और गाइज़, अगर आप इस तरह से सब्ज़ी बनाते हैं ना किसी भी सब्ज़ी को, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक बार आप बना के ज़रूर देखिएगा। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, हमने इसमें डाला है जीरा और आप गैस बंद कर दिए। उसके बाद मैंने डाला मसाला। अगर आप गैस बंद करके डालते हैं तो आपकी जो दीवार है गैस के पास वाली वो ख़राब नहीं होती है। तो इस तरह से ये मैं करती हूँ। ये देखिए एकदम क्लीन दीवार है, एक भी छींटा बाहर नहीं गया है। तो आप भी कर सकते हैं। मसाला हमारा पकने में फाइव मिनट लगेगा, बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब मैंने इसमें डाल दिए बेसिक मसाले, जिसमें डाला मैंने नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया और अच्छे से मिलाया। आप चाहे तो इस स्टेज पे गरम मसाला भी डाल सकते हैं, बट मैंने नहीं डाला है। और फिर बाद में जो हमारा जार था उसमें थोड़ा सा पानी डाल के हमने इस मसाले में डाल दिया था और इसको हमने करीब फाइव मिनट तक स्टर किया है। जब मसाला अच्छे से पक जाएगा, इस तरह से पानी या तेल ऊपर आ जाएगा, तब आप समझें कि आपका मसाला पक चुका है। इस स्टेज पे जो हमने bhindi fry की थी वो डाल देंगे और फिर फाइव टू सेवन मिनट तक हम इसे और इसी तरह से रहने देंगे ताकि भिंडी में हमारा नमक का फ्लेवर आ जाए, क्योंकि जब हमने फ्राई किया था उस समय हमने नमक नहीं डाला था।
तो इस बात का ध्यान रखें। और ये देखिए हमारी भिंडी गर्मा गर्म तैयार है, मसाला भिंडी, और इससे अच्छी भिंडी कहीं नहीं मिलेगी गाइस। तो इस तरह रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी रेसिपी है और भिंडी तो आपकी फेवरेट है ही। Thank you so much.